हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो यारो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने फोटो और वीडियो को लाइफ टाइम तक के लिए कैसे सेव कर सकते हो, क्योंकि गाइज काफ़ी सारे लोग अपने फोटो वीडियो को डिवाइसेस में सेव करते हैं, जैसे पेन ड्राइव में रखते हैं, हार्ड डिस्क में रखते हैं, अपने फ़ोन में रखते हैं, और जब ये डिवाइसेस ख़राब हो जाती हैं तो उसके बाद हमारा हमें फ़ोटो नहीं मिलता है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फोटो वीडियो को ऑनलाइन कैसे सेव कर सकते हो, यानी गूगल पे कैसे अपलोड कर सकते हो। दोस्तों आपको पता ही होगा कि जो गूगल है वो काफ़ी ट्रस्टेड है, जिसको कभी हैक नहीं किया जा सकता, और इसके काफ़ी सारे फायदे भी है। जैसे अगर आपका फ़ोन ख़राब हो जाता है तो गाइज आप दूसरे फ़ोन में अपने जीमेल आईडी को लॉगिन करके अपने फ़ोटो को एक्सेस कर सकते हो, अपने फ़ोटो को देख सकते हो, अपने फ़ोटो का यूज कर सकते हो। तो गाइज इस तरह आप अपने फ़ोटो को लाइफ टाइम तक के लिए सेव कर सकते हो। तो आज का ये जो वीडियो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Maurya ji technical में, मैं हूं अमित कुमार। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। चलिए फोन को हम स्क्रीन पे चलते हैं। तो गाइस हम आ गए फोन के होम स्क्रीन पे। चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आप अपने फोटो वीडियो को लाइफ टाइम तक के लिए कैसे सेव कर सकते हो। दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है Google photo. ये जो एप्लीकेशन है लगभग सभी के फ़ोन में इंस्टॉल होता है। अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो आपको प्ले स्टोर में जाना होगा और यहाँ पे आपको सर्च करना है Google photo, और गाइज यहाँ से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो मेरे भी फ़ोन में ये ऑलरेडी इंस्टॉल है, हम इसको यहाँ से ओपन करते हैं। जब आप इसको ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको मिलेगा और आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करके आपको अपनी जीमेल आईडी डाल के इसमें साइन इन करना है। अब गाइज इसके बाद आपको यहाँ तीन लाइन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पहला ऑप्शन मिल जाएगा बैकअप एंड सिंक का, आपको इस पर क्लिक करना है और गाइज इसको यहाँ से इनेबल कर देना है। जब आप इसको इनेबल कर दोगे तो गाइज आपका जो बैकअप है वो गूगल पे अपलोड होने लगेगा और गाइज आपके जो डेटा है वो सेव होने लगेंगे आपके जीमेल आईडी पे। गाइज आप एक जीमेल आईडी पे पंद्रह जीबी तक का डेटा यहाँ पे सेव कर सकते हो। अब आपको यहाँ पे नीचे तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, backup mode, mobile data usage, backup up device folder. अब गाइज यहाँ पे आपको बैकअप मोड पे क्लिक करना है और गाइज यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, original quality, high quality, express. आप कौन सी क्वालिटी में अपने फोटो वीडियो को अपलोड करना चाहते हो? तो गाइज आपको यहाँ पे ओरिजिनल क्वालिटी आपको सेलेक्ट कर लेना है, जो भी क्वालिटी में आपका फोटो होगा वो अपलोड हो जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ मोबाइल डेटा पे क्लिक करना है। यहाँ से आप एक लिमिट सेट कर सकते हो कि एक दिन में कितना एमबी डेटा आपका यूज़ होना चाहिए अपलोडिंग में, पाँच एम बी, दस एम बी, तीस एम बी, अनलिमिटेड। तो यहाँ से आप जो भी चाहो वो सेट कर सकते हो। गाइज अगर तीस एम बी कर लोगे तो तीस एम बी डेटा ही यूज़ होगा अपलोडिंग में। अगर दस एम बी कर लोगे तो गाइज दस एम बी डेटा अपलोडिंग में एक दिन में यूज़ होगा। अनलिमिटेड कर लोगे तो जब तक डेटा ख़त्म नहीं हो जाएगा आपके फोटो वीडियो अपलोड होते रहेंगे।
अब यहाँ पे थ्री लाइन पे हम क्लिक करते हैं फिर से, और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे डिवाइस फोल्डर का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज आपकी जो फोटो है, वीडियो है, वो फोल्डर वाइज यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। और गाइज यहाँ पे आप ये क्लाउड का बटन दिख रहा होगा आपको, आप जब यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो आप मैनुअली इसको अपलोड कर सकते हो। और यहाँ पे क्लाउड पे मैं क्लिक कर दूंगा तो इसका ये जो फोल्डर है डाउनलोड फोल्डर, ये अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह आप फोल्डर वाइज भी अपलोड कर सकते हो। अब हम बैक आ जाते हैं। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है बिन का, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन होता है। जब भी आप कोई भी फोटो वीडियो डिलीट कर दोगे तो गाइज वो आके यहाँ पे सेव हो जाएगा और आप उसको 60 दिन के अंदर रिकवर कर सकते हो, यानी रिस्टोर कर सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको इसकी खास बात बताता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं एक फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मुझे ये पता करना है कि आखिर ये किस चीज़ की फ़ोटो है, इसका इन्फॉर्मेशन निकालना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक आई बटन का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। और गाइज इस फोटो का जो भी डिटेल है वो गूगल पे ऑटोमेटिक सर्च हो जाएगा। इससे रिलेटेड जो भी फोटो है वो भी आपको मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो गाइज इस तरह आप Google photo को यूज कर सकते हो, जो कि काफ़ी यूजफुल एप्लीकेशन है। और गाइज अगर आपका फ़ोन ख़राब हो जाता है और आप अपने फ़ोटो वीडियो को रिकवर करना चाहते हो, फिर से देखना चाहते हो, तो आपको अपना जीमेल आईडी दूसरे फ़ोन में लॉगिन करना होगा। आपने जो भी फ़ोटो वीडियो उस ईमेल आईडी पे अपलोड किया होगा वो फ़ोटो वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो इस तरह आप अपने फ़ोटो को लाइफ टाइम तक के लिए सेव कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो यार। चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।